बचपन में एक कहानी सुना करता था, कि गाउं में एक आदमी था, वो रोज शाम को चिलाता कि सियार आया, सियार आया, सियार आया, बचाओ, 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 करता गाहँ वाली जब उसको बचाने दोड़ते तब खुप तेज से हसता, सब के उपर मैं तो झूट बोला थ मैं तो मजाग कर रहा था दुबारा फिर वही करता सियार आया सियार आया गाउं की लोग फिर दो फिर वही कहता मैं तो मजाग कर रहा था उसको चिढ़ाने की उसकी आदत थी क्योंकि उसका सुभाव बन गया है मजाकिया टाइब का यही हुआ पूर्वांचल की बहुत बड़ी creator जो अब इस दुनिया में नहीं है मालती चौहांजी का मालती चौहांजी बुधवार को असमे काल कल्वित हो जाती है फंदे से लगा कर अपनी जीवन लिला को ये समाप्त कर लेती है इसकी पूर्वी कहानी आपको पता है कि विशौराज ने जिसको मालती चौहां राखी वाधा करती थी जो इनका सहयोगी था इनको वीडियो बनाने में मदद करता था अरजुन वर्मा उसके साथ ये सम्मंधों में आ गई मालती चौहां तो अभी दस दिन पूर्वीनों ने शादी करा दिया था और तो लोग कह रहे थे कि ये ब्यूज बढ़ाने के लिए चर्चा में आने के लिए वीडियो चलने के लिए समनो टंकी कर रही है लोग बहुत गंभीरता से नहीं ले रहे थे तमाम वीडियो में ने देखा तमाम यूटूबरों का ये कह रहे थे कि ब्यूज बढ़ाने के लिए नाटक किया जा रहा चुकि जितने इनके कंटेंट भी हुआ करते थे इसी तरह के होते थे कभी बिश्ण राज मर जाता था अरे चिता सजाई जाती थी उसके बाद चिलाती थी मर गया मेरा सुहाग उजड़ गया ये हो गया हो गया मालती चौहान चिलाती थी अभी कभी मालती चौहान मर जाती थी चिता सजाई जाती थी इस तरह के उलूल जूलूल इनके कंटेंट हुआ करते थे कि हकीकत में जब इनके साथ ऐसा हुआ तो लोगों को लग रहा था कि मजाब हो रहा है वैसे ही जब अर्जुन बर्मा से शादी कराई इन्होंने बिश्णुर राज ने मालती चौहान की लोगों को लगा कि मजाब को रहा है विश्ण बर्मा अर्जुन लेकर निकल गया हनीपून पे दस दिर रहा जब उसका मन भर गया तो उसके बाद जब प्रेम का भूद जो था वो खतम जो सवार था सर पे वो समाप्त हो गया उसके बाद वो अपने घर चला गया और मालती चौहान अपने माई के चली गई और जो छोटा बच्चा था वो विश्णुर राज के साथ ही था यहाँ पर विश्णुर राज को लोग बड़ा महान हम दिल दे चुके सनम एक फिल्म जो आई थी बहुत पहले उसी का पात्र इनको मागरबान रहे थे सल्मान खान की तरह लेकिन उसके बाद में जब राज खुलता है कि यह जितनी इन लोगों की नव टंकी थी जो इनके कंटेंट थे वही इनके लिए घातक हो गए अभी ये बित्रों पहले बता दूँगी कोई घटना घटित होती है ति ये एक दिन की परणित नहीं होती है तो चार दस दिन की परणित नहीं होती है सालों साल साल चे महिना दो साल का जो घटना क्रम होता है उसके लिए उत्तरदाई होता है अभी दो हफ्ते पहले दो तीन हफ्ते पहले मालती चौहान गई थी तहरीर दिया था उसने कि हमारा पती हमको परिशान करता है मारता पिट रहा है विशुराज के उपर और जो अर्जुन बर्मा मेरा सहयूगी है विडियो बनाने मेरा सहयूग करता है उसको लेकर उलूल उलूल बाते किया करता है जो उसके साले सम्मंदों में है ये है वो है विशुराज के उपर उसने आरोप लगाया था तो जैसा पुलिस करती है और इनका कंटेंट भी चुकी मजाकिया टाइप का हुआ करता था इसलिए उनको लोगों को विश्वास बहुत कम होता था हलाकि पुलिस ने अपना काम किया दोनों को बुलाया थाने में दोनों को समझाया बुझाया गया 151 के अताहत दोनों लोगों का चालान किया गया चालान में 151 चुकी धारा इतनी तगड़ी नहीं होती है यो लोग फिर जमानत पे घर चले आए लेकिन बात यह हकीकत थी दोनों के उंदर तनाव चल दा था उसकी परड़ित यह हो गई कि जब अरजुन बर्मा मालती चौहान को लेकर फरार हो गया इसके बाद यह होता है कि मालती चौहान अपने मैके चली आती है और विशूराज जाता है उसको लेने और विशूराज लेकर जाता है अपनी पत्नी को लेकर आता है कि दो-तीन दिन बाद पता लगता है ये घटना क्रम घटित हो जाता है और मालती चवहान की सास अपने बेटे का बचाव किया उनका कहना है तिक सुबा मैं गई कमरे में देखा चुकि नाती मेरे पास था जो बच्चा ये उरास था मैं गई मैंने किवाडा जहांक कर देखा तो ये घट देखा कि उसका फंदे से लटकी हुई है उसकी जीवन लिला समाप्त हो गई चुकि मेरा बेटा बाहर था गोरकपुर में दूसरे इस्टूडियो पर था अपने बेटे का उन्होंने बचाव किया है मालती के पिता दीपचंद ने जो तहरीर दिया है उन्होंने कहा कि पांच साल पूर विश्रू रास से मैंने अपनी बेटी की शादी किया था और बराबर मेरी बेटी को वो परिशान करता रहता था और उसका कारण यो बता रहे हैं कि 2,00,000,000 रूपे दहेज में मागता था बुलेट मोटर साइकल मागता था जो बात गले नहीं उतर रही क्योंकि जब इनके पास इतना सब कुछ हो गया था धन संब्रिद्धी हो गई थी मकान हो गया था गारी हो गई थी बुलेट हो गई कैसे माना जाया जो उसने खुश शादी कराया था लेकिन इसमें अब मुद्दे पराते हैं कि एक बीडियो है बीडियो पुलिस के हाथ लगा है अंतिम बीडियो मालती चोहान का जो पूरा परदा उठाएगा उस परदे में जो उठेगा उसमें देखिए बिश्णुराज को ऐसा नहों कोई आजीवन कारावास हो जाए लेकिन इसमें मैं कहता हूं मित्रो कि इसमें अरजुन बर्मा भी बरावर का दोसी बरावर का अपरात किया है अरजुन बर्मा ने कि ओल बिश्णुराज ही दोसी नहीं इन दोनों ने मिलकर इतना प्रताडित किया मालती चोहान को कमालती चम्हान असमेकाल कल्पित हो गई और अप दीपचंद ने तहरीर में दूसरी तहरीर में कहा है कि इनके साथ एक महिला भी शामिल थी विशुराज के साथ एक महिला और एक पुरुष दो लोग और सामिल थे महिला के साथ दीपचंद यादो दीपचंद ने कहा है अ यहर बात पे ही कह रहे हैं कि पुलिस अपना इंवेस्टिगेशन कर रही है अब देखिए इसके बाद क्या निकल काता है आप देखते रिये अजोध्या धर्मन फिर हम हाजिर होंगे धेर सारी शुक्तामना पड़ाव आपको